द्रिश्टी आईएस के ओडियो आर्टिकल प्रोग्राम में आपका स्वागत है आज का हमारा आर्टिकल दा हिंदू में छपी खबर नरेंद्र मोदी स्केप्स नैम समिट अगेन और दा ट्रिब्यून में छपी खबर वैंकईया काउंटर स्पार्ग एट नैम समिट के सम्मिलिस सारांश पर आधारित है इसमें टीम द्रिश्टी के इनपूट्स भी शामिल है यह ओडियो आर्टिकल सामान अध्ययन प्रश्ण पत्र दो के अंतर राष्ट्रिय संबंध खंड से जुड़ा है तो आईए लेख की शुरुआत करते हैं गुट निर्पेक्ष सम्मेलन और भारत हली में अजर्बैजान के बाकू में 18 गुट निर्पेक्ष सम्मेलन का आयोजन किया गया 120 देशों वाले इस समूह के सम्मेलन में दुनिया भर के नेताओं ने शिरकत की गुट निर्पेक्ष देशों के इस शिखर सम्मेलन में भारत की ओर से उपराश्ट्रपती वेंकईया नाइडू ने मौजूदगी दर्ज कराई उन्होंने गुट निर्पेक्ष देशों के दूसरे सदस्यों के साथ भी बैठक की इस सम्मेलन में वैश्विक शान्ती और सुरक्षा तथा आतंकवाद का मुद्दा छाया रहा साथी सदस्य देशों के प्रमुखों ने बहु पक्षी सहियोग को मजबूत करने पर भी जोर दिया भारत ने सम्मू के सदस्यों से इस संग्ठन को नई चुनोतियों के मद्दे नजर प्रासंगिक और प्रभावी बनाने के लिए उसकी उपलब्धियों का निरिक्षड एवं विशलेशड करने की अपील की ऐसे में सवाल यह है कि क्या बदलते दौर में गुट निर्पेक्ष आंदोलन की प्रासंगिक्ता में कोई कमी तो नहीं आ गई है क्योंकि भारत भी इस बात पर खासा सवाल उठाता रहा है कि आतंकवाद और सुरक्षा के मुद्दे पर केवल बात न करके उसे अमली जामा पहनाने की भी जरूरत है दूसरी तरफ यह भी देखने को मिला है कि गुट निर्पेक्ष आंदोलन के संस्थापक सदफ से होने के बावजूद भारतिय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगातार दो बार इस सम्मेलन में शामिल नहीं हुए है ऐसे में चर्चा इस बात की है कि भारतिय प्रधानमंत्री के इस सम्मेलन से किनारा करने के पीछे क्या वजहे है क्या भारत के लिए इस संग्ठन की सार्थक्ता अब नहीं रह गई है आईए विचार करते हैं आईए सबसे पहले इस सम्मेलन की मुख्य बातों पर एक नजर डाल लेते हैं अजर्बैजान की राजधानी बाकू में आयोजित इस सम्मेलन में संयुक्तराष्ट्र महा सभाकुप पुनरजीवित करने और अंतराष्ट्री शांती और सुरक्षा के खेत्र में संग्ठन के अधिकार को मजबूत करने की अवश्यक्ता पर जोड दिया गया सदस्य देशों के प्रमुखों ने सयुक्तराष्ट्र चार्टर, अंतराष्ट्रय कानून और प्रासंगिक अंतराष्ट्री सम्मेलनों के सिध्धान्तों के अनुसार आतंकवाद का मुकाबला करने में गुट निर्पेक्ष अंदोलन की एक जुटता को मजबूत करने के प्रयासों पर बल दिया सम्मेलन में जलवायू परिवर्तन के बढ़ते प्रतिकूल प्रभावों के बारे में चिंता व्यक्त की गई जो गंभीर रूप से गरीबी उन्मूलन और सतत विकास प्राप्त करने की दर को कम कर रहे हैं विशेश रूप से विकास शील देशों पर जलवायू परिवर्तन के बढ़ते प्रतिकूल प्रभावों पर चिंता व्यक्त की गई इस दो दिवसी शिखर सम्मेलन में तमाम सदस्य देशों और अंतरराश्ट्री संगठनों के गड़माने व्यक्ती और प्रतिनिधी शामिल हुए भारतिय प्रतिनिधी मंडल की अगवाई कर रहे उपराश्टपती वैंकईया नाइडू ने कहा कि गुट निर्पेक्ष आंदोलन ने वैश्विक शान्ती और सुरक्षा के समवर्धन में और करीब दो तिहाई मानवता की उम्मीदों को दुनिया के सामने रखने में एहम का निभाई है ऐसे में यह भी जानना एहम है कि गुट निर्पेक्ष आंदोलन की प्रिष्ट भूमी क्या रही है और इसके क्या उद्देश हैं गरसल दुतिय विश्वयुद्ध के बाद दुनिया साम्मेवादी सोविय संग और पूंजीवादी अमेरिका के बीच बटी ह भारत जैसे देश भी इसी श्रेडी में शामिल थे उपनिवेशवाद से आजाद इन देशों ने खुद को दोनों समूहों से दूर रखते हुए एक समूह गुट निर्पेक्ष आंदोलन की स्थापना की गुट निर्पेक्षता की पहल 1955 के बांडुंग सम्मेलन के जरिये की गई जिसमें भारत के ततकालीन प्रधानमंत्री जवाहरलाल नहरू, मिश्र के राष्टपती अब्दुल नासिर, इंडोनेशिया के राष्टपती सुकर्णो जैसे नेताओं ने महत्तपून भूमी का निभाई गुट निर्पेक्ष अंदोलन की अधिकारिक स्थापना 1961 के पहले बेल ग्रेट सम्मेलन में हुई थी मौजूदा वक्त में गुट निर्पेक्ष अंदोलन संयुक्त राष्ट के बाद दुनिया का सबसे बड़ा राजनीतिक समनवय और परामर्श मंच है इस समूह में 120 विकाशील देश शामिल है इसके अलावा इस समूह में 17 देशों और 10 अंतर राष्ट्रिये संगठनों को परिवेक्षक का दरजा प्राप्त है यह एक अध्विती समूह है जो हर सदस्य देश को बिना किसी भेदभाव के वैश्विक और राजनीतिक प्रक्रियाओं में निर्णे लेने में सक्षम बनाता है आंदोलन का नेत्रित्व एक अध्यक्ष द्वारा किया जाता है जो हर तीन साल में बदल जाता है मौजूदा सम्मेलन के बाद वेनेजुएला ने इसकी अध्यक्षता अजर बैजान को सौपी है और इसकी अवधी 2019 से 2022 तक रहेगी इस आंदोलन का मकसद शीत युद्ध की राजनीती का अंत करना था इसके तहट कुछ देशों के वर्चस्व की भावना पर अधारित वैश्विग व्यवस्था के स्थान पर समता मूलक वेश्व का निर्माड करने की कोशिश की गई है इस मंच के जरिये शांतिपूर तरीके से दुनिया के मसले को सुलज़ाया जाता है दुनिया में मौलक अधिकारों की रक्षा करना आतंकवाद शांती एवं सुरक्षा जैसे तमाम पहलूँँ पर सहयोग इस्थापित करना इसका लक्ष है ऐसे में सवाल है कि मौजूदा वक्त में गुट निर्पेक्ष अंदोलन किस प्रकार प्रासंगिक है गुट निर्पेक्ष नीती को अपनाई हुए लगभग 6 दशक हो गए है पर अपनी प्रगतिशीलता और समतावादी अवधारणा के कारल यह नीती आज भी बेहत प्रासंगिक है मौजूदा वक्त में अमेरिका और चीन दुनिया की बड़ी ताकत के रूप में उभर रहे हैं और यह अपने हितों के लिए दुनिया को दो भागों में बाटने की भी कोशिश कर रहे हैं ऐसे में गुट निर्पेक्ष नीती से इनकी वर्चस्ववादी भावना को रोका जा सकता है गुट निर्पेक्षता की नीती स्वतंत्र एवं निश्पक्ष विदेश नीती का समर्थन करती है हालिया वर्षों में फिलिस्तीन के मुद्दे पर अमेरिका के प्रस्ताओं का विरोध करना भारत की स्वतंत्र विदेश नीती को भी दर्शाता है गुट निर्पेक्ष नीती पूरी दुनिया में आजादी की भावना को बनाए रखने पर भी बल देती है विभिन्न देशों द्वारा फिलिस्तीन की आजादी के मुद्दे पर एक जुठ होना भी इस नीती की प्रासंगिक्ता का ही एक पहलू है इसके अलावा निरस्त्री करण तथा युद्ध के मामले में शांतिपूर्ण तरीके से समस्या के समाधान की नीती वैश्विक इस्थिरता के लिए आज भी जरूरी है मौलिक अधिकारों पर बल दिये जाने के कारल रोहिंग्या तथा आतंकवास से प्रभावित देशों के प्रवासियों से संबंधिस समस्या का समाधान भी इस नीती के द्वारा किया जा सकता है इससे साफ है कि कुछ ऐसे तत्व हैं जिसकी वजह से यह आंदोलन ना केवल आज प्रासंगिक है बलकि सद्यों तक यह प्रासंगिक होने का माध्दा रखता है लेकिन भारती प्रधानमंत्री मोधी द्वारा लगातार दूसरी बार इस सम्मेलन में शिरकत ना करना बताता है कि भारत की नजर में इसकी प्रासंगिक्ता कम हो रही है लिहाजा यह देखने वाली बात होगी कि पंडित नहरू से अलग राह पर चलने की कवायत भारत के लिए कितना मुफीद साबित होगी ऐसे में सवाल है कि प्रधानमंत्री मोधी द्वारा गुट निर्पेक्ष सम्मेलन में ना जाने की वजह क्या है गौर तलब है कि प्रधानमंत्री मोधी ने लगातार दूसरी बार गुट निर्पेक्ष सम्मेलन में शिरकत नहीं की 2016 में अजरबैजान सम्मेलन में भी भारत के प्रधानमंत्री नरेंडर मोधी के बजाए ततकालीन उपराश्ट्रपती हामिद अंसारी ने हिस्सा लिया था इस दफा उपराश्ट्रपती एम वैंकईया नाइडू इस सम्मेलन में भाग लेने गए प्रधानमंत्री मोधी से पहले एक मात्र मौका तब आया था जब 1989 में ततकालीन प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंग सम्मेलन में नहीं गए थे ऐसा माना जा रहा है कि सम्मेलन में नहीं जाने के पीशे प्रधानमंत्री मोधी की कूटनीतिक सूजबूज है कहने की जरूरत नहीं कि कीशवी सदी में भारत इस वक्त ऐसे मोल पर है जहां भारत को दुनिया के कई संगठनों से कूटनीतिक और रणनीतिक संबंध स्थापित करने की जरूरत है भारत इस वक्त एक साथ अमेरिका, रूस और चीन जैसी शक्ती के साथ मजबूत व्यापारिक और कूटनीतिक संबंध बनाए हुए है लिहाजा भारत के लिए मुश्किल है कि वो बिना किसी गुट में शामिल हुए अपने हितों का ख्याल रख सके ऐसा कहा जा रहा है कि प्रधानमंत्री मोदी देश को विकास और सुरक्षा के जिस मार्ग पर ले जाना चाह रहे हैं उसके लिए अब गुट निर्पेक्ष अंदोलन की सार्थकता नहीं है यह भी तर्क दिया जा रहा है कि गुट निर्पेक्ष अंदोलन में सदस्य देशों को आपस में जोडने वाले तत्वों का अभाव है गुट निर्पेक्ष देशों ने भारत के कठिन समय में कभी उसका साथ नहीं दिया चाहे वाए 1962 का चीनी आक्रमण हो या 2002 का मुंबई आतंग की हमला ऐसे में सवाल है कि क्या हो आगे की राह यह सच है कि अब गुट निर्पेक्ष अंदोलन की निरर्थकता के बारे में बहुत से तर्क दिये जा सकते हैं और दिये भी जा रहे हैं लेकिन कुछ बिंदू ऐसे हैं जिन पर विचार करने से पता चलता है कि इसकी सदस्यता बेमानी भी नहीं है पहली एहम बात तो यह है कि यह संगठन किसी देश के व्यक्तिकत उत्थान में कोई अरचन पैदा नहीं करता है इसके सदस्यत देश खुद के विकास के लिए फैसले लेने को आजाद हैं पाकिस्तान के साथ बदले रिष्टों को देखते हुए भले ही कोई गुट निर्पेक्ष देश उसे अलग थलग करने को सहमत ना हो लेकिन आतंकुआद विरोधी हमारी मनुभावना के प्रदर्शन के लिए यह संग्ठन एक अच्छा मंच साबित हो सकता है हालिया समेलन में भी आतंकुआद के मुद्दे पर खूब जोर दिया गया है यह भी गौर करने वाली बात है कि भारत अब संयुक्त राष्ट के सुरक्षा परिशत की स्थाई सदस्यता प्राप्त करना चाहता है फिर ऐसे में गुट निर्पेक्ष संग्ठन को नजर अंदाज कर यह मुकाम हासिल करना भारत के लिए टेढ़ी खीर साबित होगा यकीनन गुट निर्पेक्ष देशों का समर्थन भारत की समांग को वदंदार बनाएगा इससे इतर देखे तो भारत जिस प्रकार की विदेश नीती को अपना रहा है उसको देखते हुए गुट निर्पेक्ष संग्ठन आज भी बेहद एहम है हो सकता है कि आज की विदेश नीती की व्यस्तिता को देखते हुए भले ही इस संग्ठन की सदस्यता हमें निरर्थक लगे लेकिन इस परिवर्तन शिल दौर में विश्व समुदाय को साथ लेकर चलना ही दूर दशिता होगी जिस तरह से वैश्विक परिद्रिश पर राजनीतिक परिस्थितियां और मुद्दे बदलते रहते हैं उसे देख कर तो यही लगता है कि संग्ठन की प्रासंगिक्ता हमेशा ही बनी रहेगी तो आईए नोट करते हैं आज का सवाल संस्थापक देश होने के बावजूद भारत तक गुट निर्पेक्ष अंदोलन से किनारा करने का क्या ओचित है समा लोचनात्मक मुल्यांकन कीजिए